आपका एक नंबर सवाल है, भारत में कुल कितनी नदिया है? आपका ओप्षन है, A. पचास नदिया, B. एक सौ नदिया, C. तीन सौ नदिया, D. चार सौ नदिया इसका से जवाब होगा ओप्षन C. तीन सौ नदिया, आपका दो नंबर सवाल है, रेबीज बीमारी किस जानवर के काटने से प्हलता है? आपका ओप्षन है, A. बिल्डी, B. कुत्ता, C. बंदर, D. साम इसका सही जवाब होगा ओप्षन V. कुत्ता, आपका तीन नंबर सवाल है, सर्व प्रथम आलू की खेती किस देश में वुई थी? आपका ओप्षन है, A. सिंगापुर में, B. भारत में, C. चीन में, D. साओधी अरब में इसका सही जवाब होगा ओप्षन C. चीन में, आपका चार नंबर सवाल है, छिप कली की उम्रक कितने साल की होती है? आपका ओप्षन है, A. एक साल, B. दो साल, C. तीन साल, D. चार साल इसका सही जवाब होगा ओप्षन C. तीन साल, आपका पांच नंबर सवाल है, भारत का सबसे अधिक संपत्ती वाला राज्य कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. गुजरान, B. दिल्ली, C. महाराश्चर, D. राजस्थान, इसका सही जवाब होगा ओप्षन C. महाराश्चर, दोस्तों ऐसे ही नॉलेज़ फुल विडियो देखने के लिए, हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य ओन कर लीजिएगा, आपका अगला सवाल है, निमलिखित में से किस जीव से पून प्राप्थ होत इसका सही जवाब होगा ओप्षन A. भेड, आपका साथ नंबर सवाल है, किस जानवर पर साम का जहर असर नहीं करता है, आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन B. नेवला, आपका आच नंबर सवाल है, और किस राज्य का राजकिय पशु है, आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन C. राजस्थान, आपका नौ नंबर सवाल है, भारतिय रेल की इंजन को बनाने में कितने रुपए का खर चाता है, आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन C. बीस करो, आपका दस नंबर सवाल है, अंतरिक्ष में सूर्य कैसा दिखाई देता है, आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन वी सफेद, दोस्तों रोजाना ऐसे ही नॉलेज फुल विडियो को देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आउन कर लीजिएगा तो चलिए अगला सवाल स्क्रीन पर है, कौन सा जानवर लोहे की किसको भी हजम कर सकता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन सी मगर्मच आपका बारा नमबर सवाल है, कौन सा पेड सबसे जल्दी बढ़ता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन ए आपका तेरा नमबर सवाल है डौन किस देश का न्यूस पेपर है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन वी पाकिस्तान आपका 14 नमबर सवाल है भरतनाट्यम किस राज्य का प्रसिद लोकनित्य है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन दी कमिलनाट्यम आपका 15 नमबर सवाल है कौन सा फूल हमेशा सूर्य की और मुड़ता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन दी सूर्य मुखी दोस्तों अगर आप अभी तक वीडियो में बने हुए है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले आपका अगला सवाल है बम बनाने के लिए किस फन का इस्तमाल किया जाता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन दी बादाम का आपका सत्रा नंबर सवाल है किस पेड की डाल पर साम हमेशा लिपते रहते हैं आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन ने चंदन आपका अठारा नंबर सवाल है इस दुनिया में किस जीव का सबसे लंबा जीवन काल होता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन ने कच्छुआ आपका उन्नीस नंबर सवाल है चान पर पिज़ा डिलीवरी करने वाला देश कौन सा है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब होगा ओप्षन दी अमेरिका आपका बीस नंबर सवाल है मक्खी के मुह में कितने दान्थ होते है आपका ओप्षन है A. एक दान्थ B. दो दान्थ C. छै दान D. एक भी दान्थ नहीं आपका सही जवाब क्या होगा नीचे कॉमेंट बॉक्स में लिखिए और अपने मा बाप का सपना साकार करने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन कर लीजिए और और मिलते हैं एक नए नॉलिज फुल विडियो के साथ और विडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद